WhatsApp voice note transcript अब एंड्रॉयड पर उपलब्ध है। जानिए यह कैसे काम करता है। WhatsApp voice note उन लोगों के बीच लोकप्रिय है जो बहुत ज़्यादा टाइप करना पसंद नहीं करते हैं। आप मैसेज रिकॉर्ड कर सकते हैं और उसे एक टैप से अपने कॉन्टैक्ट्स को भेज सकते हैं। और अब व्हाट्सएप आपको वॉइस नोट्स को टेक्स्ट फॉर्म में पढ़ने की सुविधा भी दे रहा है। ट्रांसक्राइब फीचर ऑडियो चैट के लिए टेक्स्ट नोट पाने का एक सुविधाजनक तरीका है। ये मुख्य रूप से तब काम आते हैं जब आप बातचीत रिकॉर्ड करते हैं और उन्हें लिखने में घंटों नहीं लगाना चाहते। हम इस फीचर और इसकी रिलीज की संभावित तारीख के बारे में काफ़ी समय से बात कर रहे हैं, लेकिन ट्रांसक्राइब ऑप्शन आखिरकार एंड्रॉयड यूजर्स के लिए उपलब्ध है और हमने हाल ही में इस फीचर के बारे में विस्तार से जाना। WhatsApp voice note transcribe Hindi और दूसरी भाषाओं में, जानिए कैसे। यह फीचर चैट में उपलब्ध है और आप इसे व्हाट्सएप की सेटिंग से चालू कर सकते हैं। ट्रांसक्राइब करने का विकल्प मैन्युअली चालू किया जा सकता है और ऐसा करने के बाद आपको वॉइस नोट के नीचे प्रॉम्प्ट दिखाई देने लगेगा, जिसमें पूछा जाएगा कि क्या आप चाहते हैं कि व्हाट्सएप आपके लिए फाइल को ट्रांसक्राइब करे। आप एक्टिव बटन पर क्लिक कर सकते हैं और फिर व्हाट्सएप टेक्स्ट फाइल डाउनलोड करेगा और आपको वॉइस नोट फाइल के नीचे प्रक्रिया से परिणाम देगा। आपको एक वॉइस नोट मिलेगा। व्हाट्सएप आपको इसे ट्रांसक्राइब करने का विकल्प दिखाएगा। डाउनलोड पर क्लिक करें। वॉइस नोट का ट्रांसक्रिप्शन औसतन 90 एमबी के आसपास होता है। वॉइस नोट का टेक्स्ट वॉइस फाइल के नीचे दिखाई देगा। WhatsApp voice note के लिए ट्रांसक्राइब केवल फ़ोन पर काम करता है, इसलिए आपको वेब वर्जन पर परिणाम नहीं दिखाई देंगे। यह सुविधा पांच अलग अलग भाषाओं में उपलब्ध है: अंग्रेजी, स्पेनिश, पुर्तगाली, रूसी और हिंदी। आप सेटिंग से ट्रांसक्राइब विकल्प को अक्षम कर सकते हैं। Setting, chat, voice message transcript toggle bar. WhatsApp यह सुनिश्चित करता है कि आपके सभी व्यक्तिगत voice message end to end encrypted रहें। इस चैट के बाहर कोई भी, यहाँ तक कि व्हाट्सएप भी, उन्हें नहीं सुन सकता। आप टेक्स्ट फाइल को किसी के साथ साझा नहीं कर सकते, जो इसकी गोपनीयता के बारे में सकारात्मक बात है। क्या यह काम करता है? हमारे अनुभव के दौरान वॉइस नोट ट्रांसक्राइब फीचर पचानवे प्रतिशत काम अच्छी तरह से करता है, लेकिन कुछ शब्द जो आप गलत उच्चारण करते हैं, वे टेक्स्ट में भी गलत तरीके से दिखाई देते हैं।
उदाहरण के लिए, यदि आप किसी शब्द को दबाते हैं तो व्हाट्सएप तकनीक उसे अपने तरीके से पढ़ लेगी। यह कहते हुए कि पचानवे प्रतिशत एक बुरी शुरुआत नहीं है और हमें उम्मीद है कि प्लेटफॉर्म निकट भविष्य में शेष पाँच प्रतिशत को ठीक कर सकता है। इस फीचर के बारे में हमने जो दिलचस्प बात देखी वह यह है कि वॉइस नोट ट्रांसक्रिप्शन दोनों तरह से काम करता है, जिसका मतलब है कि आपके द्वारा भेजा गया कोई भी वॉइस नोट चैट में भी ट्रांसक्राइब किया जा सकता है।